हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप लोग कैसे हैं? आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे और स्वस्थ होंगे। तो आप लोगों को स्वागत है Aradhana cooking and vlog channel में। तो बहुत दिन बाद मैं वीडियो बना रही हूँ। तो थोड़ा सा तबीयत खराब भी था और थोड़ा देख रहे हैं घर उर पेंट हुआ है तो इसका वीडियो मैंने बनाया नहीं है। तो सबसे पहले आप लोगों का दीपावली का हार्दिक शुभकामना और हैप्पी दीपावली दीपावली। और अब आप लोगों को हैप्पी छठ पूजा। मैं छठ पूजा की तैयारी कर रही हूँ तो इसलिए आज आप लोगों के सामने आई हूँ। तो चलिए मैं मिट्टी के चूल्हा में बनाती हूँ छठ पूजा का प्रसाद। तो वो दिखाती हूँ मैं मिट्टी के चूल्हा कैसे बनाती हूँ मैं। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे मैंने नौ ईंटा ले ली हूँ और ईंटा छत पे से उतारी हूँ और ये बाल्टी में पानी है, इसको धो धा के यहाँ पे रखी हूँ और ये बीच में जो है रेता दी हूँ। तो ये रेता दी हूँ, इस डिब्बा में रेता लाई थी भर के और ये रेता दे दी हूँ ताकि चूल्हा एक बार गर्म हो जाएगा ना तो गर्म रहेगा। तो इसको बराबर कर लूँगी। और चूल्हा बनाई हूँ मैं, इधर छोटा मुँह दिया हूँ और इधर चौड़ा मुँह दे दिया हूँ ताकि इधर से आँच लगे अच्छा से और यहाँ पे छोटा से छोटा बर्तन आ जाए इसमें, क्योंकि छठ पूजा में ना सीमित बर्तन रहता है तो इसलिए सोच समझ के करना पड़ता है। तो मैं पूरा कंप्लीट करके फिर बताती हूँ। उतना अच्छा से तो आता नहीं है, मैं ही हर साल छठ पूजा का बनाते बनाते सीखी हूँ। तो अब जैसे भी आता है, तेरा मेरा सही सीधा जो भी काम चलाओ बना लेती हूँ, इसी में छठ पूजा का प्रसाद बन जाता है हमारा। तो एक साइड में बना रही हूँ रूम का, ये पूरा रूम है इधर। अभी पेंट का काम चल ही रहा था, देख सकते हैं बाल्टी में पेंट रखा हुआ है। और और ये है गैलरी। तो ये सीढ़ी, लकड़ी वाला सीढ़ी, इसी से चढ़ के ऊपर से ईटा ईटा निकाली हूँ, ऊपर ईटा रखा हुआ था। तो चलिए बनाती हूँ, फिर चूल्हा आपको दिखाती हूँ। तो दोस्तों ये देखिए चूल्हा मैं बना ली हूँ, ऐसे चूल्हा बनाई हूँ। तो दिखाती हूँ सामने से। ये देखिए, ये दो और दो चार और दो छः छः ईटा लगा है और एक ईटा साइड में रख दी हूँ, सात ईटा हो गया। और साइड से भी दिखा देती हूँ।
ऐसा लग रहा है दोस्तों। तो कैसे बना है चूल्हा बताइएगा कमेंट पे। इसी में छठ पूजा का प्रसाद बनाऊँगी और वो सारा ईंटा बचा हुआ है तो उसको बाहर रख दूँगी और ये मिट्टी के पानी ये बाल्टी को धो दूँगी और ये सब हटा दूँगी। और यहाँ पे जब सूख जाएगा ना तो तब फर्श को पोंछ दूँगी। तो और इसके नीचे जो है ना रेता लगाई हूँ ताकि फर्श को ख़राब ना करे, फर्श फटे ना इसलिए। तो ये है हमारा आज का प्रसाद बनाने का चूल्हा। अब मैं जा रही हूँ नीचे। तो दोस्तों यहाँ बाल्टी को धो दिया हूँ मैं, एक बार और खंगार लेती हूँ और उसके बाद चलती हूँ नीचे, साड़ी के ठीक ठाक करना है। तो दोस्तों ये ये वाला साड़ी तैयारी कर रही हूँ, शादी का भी काम आ जाएगा, छठ पूजा में भी इस्तेमाल कर लूँगी। तो दोस्तों ये हमारा पीकू बना ली हूँ मैं, हाथ से ही करी हूँ पीकू। कैसा हुआ है कमेंट पे ज़रूर बताइएगा। और इधर साइड जो है ना सोच रही हूँ ऐसे फोल्ड करके और जैसे इस तरह से हेम कर लूँगी छोटा छोटा ये मतलब मैचिंग धागा करके। ये तो अभी ऐसे ही टाक टाक के देख रही थी, तो अब हेम कर लूँगी इधर। और फॉल लगाना है, फॉल देखती हूँ टाइम मिलेगा तो लगाऊँगी और नहीं तो छठ पूजा के बाद ही लगाऊँगी। और आगे वीडियो देखते रहिएगा दोस्तों, आगे बहुत अच्छा अच्छा वीडियो आएगा, साड़ी शादी का वीडियो आएगा। तो चलिए आज के ब्लॉग यहीं तक, फिर मिलूंगी अगले कोई अच्छा सा ब्लॉग लेके। तब तक के लिए बाय दोस्तों। तो नमस्कार दोस्तों, मस्त रहिए, खुश रहिए, बाय।